नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. पहले ही हम आप लोगों को आ, होली का शुभकामनाएं। तो आप लोग अच्छा रहिए और अच्छा से होली मनाइए। तो देखिए, कुछ छोटा छोटा क्वेश्चन है वो लेके हम आया है, तो आ, उसके ऊपर थोड़ा ध्यान देते हैं और एक आ, मास्टर tips हम बोलेंगे, जो tips से आप लोगों को काम में लगेगा, मतलब आ, उसमें जब करोगे। और कुछ क्वेश्चंस हमारा स्टूडेंट लोग ने किए हैं तो उसका भी सुना के आप लोगों को, मतलब ये क्वेश्चन हो सकता है आप लोगों का अंदर कोई भी सब्सक्राइबर को ये प्रॉब्लम हुआ है, आ, ये भी आ, हो सकता है। और आ, ये बात है, कल हमारा चैनल से एक आ, मतलब गाना रिलीज़ हुआ है, आप लोग थोड़ा उसको शेयर कर दीजिएगा अगर अच्छा लगे तो हम लोगों को, आप लोगों को। तो देखिए, पहले हम आ रहा है एक छोटा सा माइक्रोफोन का पॉइंट में, जैसे कि mono A U A zero four condenser microphone kit. तो ये माइक ले लिया है उन्होंने, मगर ये माइक चल नहीं रहा है। चल नहीं रहा है मतलब रिकॉर्ड तो हो रहा है, एक्चुअली क्या किया है हम देख ले देख लेते हैं उसका। वो लिखा है mono A four U S B mic generic low latency audio driver पर आ, आ, क्या है, सिलेक्ट, अच्छा सिलेक्ट कर रहा है तो रिकॉर्ड हो रहा है, लेकिन A S I O four A S I O four पर नहीं हो रहा है। ये बहुत एक बड़ा चीज़ है, मतलब ये जो क्वेश्चन किए हैं A S A S I O for all अगर हम लोग इंस्टॉल करते हैं ना, उस टाइम में हम पहले पहले वाला क्वेश्चन में भी, पहले वाला ट्यूटोरियल में भी ऑलरेडी बोल चुका है। Basically A S I O audio signal input output कुछ कुछ ड्राइवर का साथ मैच करता है, कुछ कुछ ड्राइवर के साथ मैच नहीं करता है, तब हम लोगों को मैच करवाना पड़ता है। जब ए एस I O हम लोग खोलते हैं तो हम दिखाते हैं, थोड़ा सा आप लोग कर दीजिएगा, क्योंकि क्या है, हम अभी ए एस I O select करें तो इसका ड्राइवर को अगर सिलेक्ट करेंगे ना तो हमारा साउंड कट जाएगा, मतलब साउंड चला जाएगा, क्योंकि मोटो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो ए एस I O का हम इमेज थोड़ा दिखा रहा है, तो ऐसा इमेज होता है। तो इमेज में देखिए, इसमें देखिए ये ये वाला इमेज हम बड़ा कर रहा है, H D Realtek H D digital input इसको ऑन किया है, Realtek H D audio input इसको ऑफ किया है, Realtek H D audio output इसको ऑन किया है, ठीक है। उसके बाद E M U D D S P audio production W D M इसको भी ऑन किया है, ठीक है। तो ए एस I O actually करता क्या है, basically A S I O for all आप लोग दो साउंड कार्ड भी यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आपका एक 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 साउंड कार्ड, दो साउंड कार्ड, तीन साउंड कार्ड भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तीन साउंड कार्ड एक ही साथ A S I O for all में आ, इसको इंस्टॉल कर सकते, मतलब यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अभी क्या है, सभी का जो साउंड कार्ड होता है सभी का इन होता है और आउट भी होता है, सभी का होता है। तो उस टाइम में कौन सा साउंड कार्ड से आप करना चाहते हो, रिकॉर्डिंग करना चाहते हो, तो आप लोगों को सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो शायद आपका वो सिलेक्ट नहीं हो पा रहा है। जैसे कि एस I O अगर सिलेक्ट करोगे तो इतना सारा इतना सारा आएगा, जैसे कि Realtek high definition audio, Intel R display audio, Venus USB camera, USB sound device. ये जो यूएसबी साउंड डिवाइस, स्पीकर और कैप्चर, ये जो इनेबल किए हैं, तो इसमें क्या है, जो यूएसबी साउंड डिवाइस आपने लगाया है, जैसे कि आपका माइक्रोफोन लगाया है तो माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग होने लग जाएगा, ए एस I O से माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग होने लग जाएगा और आप काम भी कर सकते हो, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। चला आते हैं, एक्चुअली क्या है, ये आप लोगों को थोड़ा सा ना सफलिंग करके देखना पड़ेगा। सफलिंग करके मतलब इसको ऑन करो, इसको ऑफ करो, देखो क्या हो रहा है। जब करोगे इस टाइप का करोगे तब क्या होगा, ये जब स्टूडियो सेटअप का अंदर है ना, जैसे मोटू सीरीज है तो इसमें क्या है, इन इन और loop back, loop back, loop back mix one, loop back mix two, out out. तो सब सब देखिए दो एक्टिव है, चार इनएक्टिव है और दो एक्टिव है, आउट एक्टिव है, इनएक्टिव है। तो उधर भी दिखाएगा, जैसे कि रियल टेक एक्टिव हो गया, नहीं तो यूएसबी जो माइक्रोफोन आप लोग लगा रहा है तो वो USB microphone, USB audio device active ये दिखाएगा। जब वो दिखाएगा, इधर जब दिखाएगा तब इधर इधर भी आप लोगों को मिल जाएगा। ऑडियो कनेक्शन में आप लोग जाओगे इनपुट में तो इधर भी आप लोगों को मिल जाएगा। इधर अगर सिलेक्ट कर दोगे तो वही माइक्रोफोन से रिकॉर्डिंग होने लग जाएगा। हो गया। सेकंड पॉइंट जो है, सेकंड कुछ छोटा सा दो तीन प्रॉब्लम हम सॉल्व कर रहे हैं। बेसिकली ये बोल रहे हैं, ये हमारा एक स्टूडेंट ने बोला है।
Five number question, drum structure track में मैक्सिमम कितने ड्रम यूज होते हैं और इसका स्टेप बाय स्टेप सेटिंग क्या है?
अच्छा ठीक है। ड्रम स्ट्रक्चर, ड्रम स्ट्रक्चर और ड्रम यूजिंग, ये थोड़ा क्वेश्चन क्या होता है बेसिकली, आप लोग कुछ बना रहे हो, ठीक है, कुछ खाना बना रहे हो, उसमें हम अगर पूछेगा आप लोगों को कितना नमक होना चाहिए तो आप लोग क्या बोलोगे, दो चम्मच, आधा कप, नहीं तो तीन चम्मच। मतलब ये कोई आ, मतलब ये कोई बात नहीं है। बेसिकली क्या है, इसको जो हम लोगों को लगेगा, हम चार ड्रम भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमको अच्छा लग रहा है, हमको टेस्ट अच्छा लग रहा है उस, उसका, तो इसके हिसाब से मतलब कुछ चीज़ है जिसका हम एक्सप्लेन नहीं कर सकते आप लोगों को, क्योंकि ये एक्सप्लेन जब हम करने के लिए जाएंगे, आपको अगर बोल देंगे ठीक है ड्रम तीनों यूज़ होता है, एक सब बेस होता है, एक लो बेस होता है और एक टाइट बेस होता है, तीनों अलग अलग होता है, मतलब तीनों टाइप का होता है। एक एक लो होता है जिसको सब बेस बोलते हैं, एक मिड होता है और एक हाई बोलता है जिसको टाइटनेस बोलते हैं। अभी इसमें जाओगे तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या आएगा, एक एकॉस्टिक ड्रम भी होता है और एक इलेक्ट्रिक ड्रम भी होता है।
इलेक्ट्रॉनिक ड्रम भी होता है, इलेक्ट्रिक नहीं इलेक्ट्रॉनिक ड्रम होता है। तो एकॉस्टिक में थोड़ा सा लो दूसरा टाइप का टोन होता है और इलेक्ट्रिक में दूसरा टाइप का टोन होता है। तो हम तीनों टोन को ही यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, तीनों टोन को तीनों ट्रैक यूज़ कर सकते हैं। हो सकता है हम और भी एक ट्रैक यूज़ कर सकते हैं, चार भी यूज़ कर सकते हैं, हमारा ऊपर डिपेंड कर रहा है, मतलब कितना नमक लगेगा खाना में हमारा, तो हमारा ऊपर डिपेंड कर रहा है, जो अच्छा लग रहा है। अभी आप लोगों को क्वेश्चन हो सकता है सर अच्छा लग रहा है कैसे आ, हम लोग समझ पाए, तो इसका कोई जवाब नहीं है। मतलब आपको अच्छा लग रहा है, करते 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 आपको जो अच्छा लग रहा है वही सबसे अच्छा होगा। क्योंकि क्या है, टेक्निक जो है बहुत सारा टेक्निक तो हम बोला है, उसके बाद आप आप लोग मिक्स करोगे, दो तीन चीज़ आप लोगों को ध्यान में रख, रखना पड़ेगा। जो भी करोगे माइनस ट्वेल्व, ठीक है, माइनस इलेवन, इसका नीचे जाना नहीं चाहिए। इसका नीचे अगर जाएगा तो साउंड थोड़ा थोड़ा फटने लगेगा, मोबाइल में फटने लगेगा, नहीं तो गाड़ी में सुनोगे तो थोड़ा थोड़ा फटने लगेगा। तो जो भी लगाओगे, अगर चार ट्रैक पांच ट्रैक ड्रम लगा के भी हम माइनस ट्वेल्व डी में एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो ठीक है, काफ़ी अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंपोजिशन अच्छा होना चाहिए, ध्यान देना चाहिए आप लोगों को कंपोजिशन में, ध्यान देना चाहिए आप लोगों को कॉर्ड स्ट्रक्चर में, कैसे कॉर्ड स्ट्रक्चर करे जो थोड़ा सा अलग टाइप का हो, उसके ऊपर ध्यान देना चाहिए, ठीक है। तो मतलब ये थोड़ा सा राजेश, इसको थोड़ा सा तुम, हम जो बोला है उसका हिसाब से तुम कुछ भी ड्रम ड्रम लगा सकते हो, चार पांच ट्रैक भी लगा सकते हो।
एट नंबर क्वेश्चन, जिस इंस्ट्रूमेंट का फ्रीक्वेंसी रेंज मालूम न हो तो क्या लगाना चाहिए?
जिस इंस्ट्रूमेंट का फ्रीक्वेंसी रेंज मालूम ना हो तो क्या लगाना चाहिए? तो कोई साउंड साउंड का फ्रीक्वेंसी कैसे हम समझाएं, मतलब कैसे हम लोग देखें, तो इसका ऊपर हम ट्यूटोरियल ऑलरेडी दे चुका है, तो आ, आप लोगों को वो थोड़ा देखना पड़ेगा। जैसे कि ये साउंड हमने बजा रहा है, ठीक है, तो हम कुछ एक बजा रहा है, ये बजा है। तो इसको जानने के लिए मान लीजिए इसका फ्रीक्वेंसी चार्ट आपके पास है ही नहीं, तो इसको जानने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक एनालाइजर लगा दो, इसका अंदर एक एनालाइजर लगा दो, एनालाइजर कोई भी एनालाइजर, तो हम इसको एनालाइजर लगाते हैं, जैसे कि फ्रीक्वेंसी एनालाइजर, इसको स्टूडियो फ्रीक्वेंसी एनालाइजर लगाते हैं, तो चलाएंगे तो मिल जाएगा हम लोगों को फ्रीक्वेंसी क्या हो रहा है।
तो इसका फ्रीक्वेंसी देखिए 125 से चालू हो रहा है, लगभग जो इधर से चालू हो रहा है, ठीक है, इधर से चालू हो रहा है, थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है, थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है, थोड़ा थोड़ा बढ़ रहा है। तो ये जगह वन थाउजेंड में देखिए इसका उतना ज़्यादा फ्रीक्वेंसी है नहीं, फिर ऐसा मतलब इसका नेचर ही ऐसा है। तो इसको हम लोग क्या करें, तो उसका ट्यूटोरियल देख लेने से आप लोगों को मालूम पड़ जाएगा। जो जगह पर हम लोग हम लोग का फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है उसको थोड़ा सा काटेंगे, जो जगह पर कम है उसको थोड़ा बढ़ाएंगे, तो बैलेंस करेंगे ऐसा करके। ये हो गया एक पॉइंट। उसके बाद देखते हैं ये क्या बोला है।
टू नंबर क्वेश्चन, किसी भी कीबोर्ड के साउंड को किसी भी वीएसटी लाइब्रेरी में कैसे ऐड करें?
ये भी ऑलरेडी बोल चुका है। कीबोर्ड का साउंड को किसी भी वीएसटी लाइब्रेरी से कैसे ऐड करें, इसको अगर हम लोगों को करना है, जैसे कि जैसे कि एक साउंड हम बजा रहा है तो इसको रिकॉर्ड कर रहा है, इसको इसको रिकॉर्ड कर रहा है, ठीक है, सी रिकॉर्ड कर दिया तो ये सी हो गया। इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, छोटा करके इसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। इसको एक्सपोर्ट करो, फाइल में जाओ, एक्सपोर्ट में जाओ, ऑडियो मिक्स डाउन में जाओ, इसको हम डेस्कटॉप में कर देते हैं इसको, हाँ हारमोनियम। एक्सपोर्ट कर दिया। वेब फाइल में करोगे तो और भी अच्छा होगा। तो हो गया। अभी कॉन्टैक्ट में जाओ, कॉन्टैक्ट खोलो, तो इसको ऐड इंस्ट्रूमेंट करते हैं, कॉन्टैक्ट लेते हैं। तो कॉन्टैक्ट का अंदर ये सैंपल जो है, ये सैंपल अगर आप लोग लेकर आओगे, नहीं तो आप लोग एक और भी काम कर सकते हो, जैसे कि एक आ, इसको रिमूव कर देते हैं, इसको थोड़ा सा इसको ऐड Sampler ट्रैक, इसको थोड़ा सा जाओगे तो इधर मिल जाएगा Sampler ट्रैक। तो एक ऑडियो ट्रैक ले लो, ले लिया, इसका अंदर ये सैंपल को लगा दिया है। इसमें अगर जाएंगे ये, ये बटन को ऑन करेंगे तो इसके अंदर नीचे में सैम्पलर सैम्पलर मिलेगा। तो इसको लेकर जो हारमोनियम हम डेस्कटॉप में रखा है तो हारमोनियम को ड्रैग कर देते हैं। ऐड ऑडियो सैंपल और MIDI part here, add audio sample और मिडी पार्ट here, ठीक है, हम ऐड करते हैं। इसको थोड़ा सा राणा एडमिनिस्ट्रेटर का चक्कर है तो इसको लगा देता है, डेस्कटॉप हो गया, इसके बाद हारमोनियम हो गया, ओके कर दिया, ओके कर दिया। फिर इसको लेकर इधर आते हैं तो आ गया हारमोनियम, तो इधर चल रहा है। ये तो ये तो मिडी हो गया अभी ना। इसको ये ये अगर मिडी मिडी बन गया तो ये Sampler ट्रैक इधर मिडी हो गया, तो ये मिडी में बजेगा। तो नॉर्मली एक सैंपल लेके हम लोग काम कर रहे हैं। देखिए प्रेस करके रखा है तो किधर से चालू होना है किधर से ख़त्म होना है इसको एडजस्ट करेंगे। इधर से चालू होना है, इधर इधर ख़त्म हो रहा है, तो ठीक है, चलो कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बस हो गया, ये मिडी में हो गया, हम लोग रिकॉर्ड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी कुछ क्वेश्चंस का आंसर बाद में देंगे, तो छोटा छोटा करके सभी का देखना पड़ेगा। तो एक बार हम एक्चुअली क्या है, प्रॉब्लम सॉल्व करते करते टाइम चला जा रहा है, तो हम नया चैप्टर देने का चांसेस ही नहीं हो बन पा रहा है। तो ठीक है, एक बार देख लेते हैं क्या क्या कमेंट किए हैं। तो बहुत बढ़िया जानकारी, thanks sir, thank you. Please request sir, क्या रिक्वेस्ट किया है ये आ, सर जी, भोजपुरी Music Production के लिए Cubase and all VST original मिल मिलेगा क्या? आप डायरेक्ट साइट से खरीद लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओरिजिनल वीएसटी जो है आप डायरेक्टली उसका साइट है, उसका साइट पे चला जाओ। जैसे कि अगर कॉन्टैक्ट खरीदना है तो नेटिव इंस्ट्रूमेंट में चला जाओ, अगर Cubase खरीदना है तो Cubase में चला जाओ। तो हमारा पास जो है ओरिजिनल ओरिजिनल एक ही होता है, मतलब हम खरीदा है तो हमारा पास एक ही है ओरिजिनल। तो आपको अगर ख़रीदना होगा तो आपको अलग से लेना पड़ेगा। Sir request speak this chapter in Hindi, ये हम बाद में बोलेंगे। ये ये ए एस I O का जो कनेक्शन है ये थोड़ा सा बाद में बोलेंगे। हिंदी में बोलिए सर जी, अच्छा हिंदी में बोलिए सर जी, ठीक है, बहुत अच्छा लगा, thank you, great sir, there are no, thank you Vipin ji. हाँ विपिन जी ने भी बहुत सारा कमेंट किया है, first comment, thank you, nice. अच्छा उतना ज़्यादा कुछ कमेंट है नहीं, ठीक है, छोड़ दीजिए। हम लोग चला आते हैं बेसिकली Nuendo Cubase में आ, कुछ अच्छा काम करने के लिए, अच्छा काम करने के लिए आप लोगों को कंपोजिशन अच्छा बनाना पड़ेगा। और जब कोई भी स्टार्टिंग करोगे, कुछ स्टार्टिंग करोगे, आप सोच लो क्या क्या आप देना चाहते हो। मतलब ड्रम देना चाहते हो ना ढोलक देना चाहते हो, एक नंबर। दो नंबर क्या है, स्ट्रिंग्स देना चाहते हो, चेलो देना चाहते हो, आ, थोड़ा थोड़ा सेकर देना चाहते हो, परकशन देना चाहते हो, कॉन्गो बोंगो देना चाहते हो, बास गिटार देना चाहते हो, तो एक लिस्ट बनाना आप लोग आप लोगों को पड़ेगा। उसके बाद एक एक करके एक एक करके ट्रैक लो और बनाओ। और पहले टोन को एडजस्ट करो। पहले टोन को एडजस्ट का मतलब क्या है, जैसे कि ये हारमोनियम, ठीक है, इसका ये हारमोनियम हम खोल रहे हैं, ये हारमोनियम बहुत अच्छा हारमोनियम है, तो इसका हम टोन को एडजस्ट करते हैं। तो हारमोनियम अगर एडजस्ट करोगे तो देखिए इसमें क्या है, बेसिकली बास है, बास है मतलब हारमोनियम में बास कितना ज़्यादा डीबी होगा, तो इसको थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं हम लोग, बढ़ेगा, ठीक है। उसके बाद मेल है, फीमेल है, उसके बाद कपलर है, कपलर को ऑन कर देते हैं।
बहुत अच्छा चल रहा है। तो कापलर को ऑन, कापलर का मीनिंग क्या है, मतलब एक ही नोट दो जगह पर दो ऑक्टेव में बजेगा, यह है कापलर, ठीक है। वन की, वन की मतलब वन की अगर आ, सिंगल की का डीबी अगर बढ़ाना चाहते हो तो ऑफ की मतलब पहले टोन बना लो, ये जनरल होता है, ये इफेक्ट होता है। तो इफेक्ट कुछ है नहीं, अगर इसको ऑन करोगे तो तब इफेक्ट आ जाएगा, जैसे कि प्री डिले हम लोग दे, दे सकते हैं। हो गया, डिले हो गया। आ, उसके बाद आ, अगर डिले EQ है, EQ अगर करना चाहते हो तो EQ को ऑन करो, EQ कर सकते हो, थोड़ा सा शार्प कर सकते हो। तो ये पहले सेट करो, सेट करके इसको सेव करो, पहला काम यही है। तो उसके बाद दूसरा काम में जाओ। तो ये हो गया, इसको हम ऑफ कर देते हैं, डिले को इसको भी ऑफ कर देते हैं। एक्चुअली डिले लगता नहीं है हारमोनियम में, उतना ज़्यादा लगता नहीं, तब भी डिले है। जनरल में जाते हैं और इफेक्ट में जाते हैं, डिले, अच्छा इसको भी ऑफ कर देते हैं, ऑफ कर दिया। तो ऐसे ही बोलना चाहिए बेसिकली, जो टोन्स आप यूज़ कर रहे हो वो टोन का सेटिंग करना और टोन लगाना बहुत ही इम्पोर्टेंट काम है, बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है। आ, जैसे कि हम दिखा रहे हैं हार्प, जो स्ट्रिंग टोन होता है, तो हार्प को कैसे यूज़ करोगे, हार्प बहुत अच्छा चीज़ है और ये आप लोग यूज़ भी कर सकते हो बहुत अच्छा से। कुछ गाना में लगता है, जैसे कि गाना का ब्रेक पॉइंट में हार्प लगता है, तो इसका साउंड बढ़ा सकते हो, साउंड को चेंज कर सकते हो, मतलब कुछ भी कर सकते हो। और एक ही एक ही साउंड दस बार सुनो, कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है, दस बार सुन के उसको काम करो, आ, उसका तब देखोगे अच्छा अच्छा क्वालिटी का बनेगा। जैसे कि अगर हम हार्प बजाए तो इसके ऊपर अगर हार्प बजाए, इसको क्लोज कर देते, दो बार का बजाएंगे, इसको ऑन कर देते हैं, इसको ग्रिड बीट को ऑन कर देते हैं, हाँ ठीक है, इसको ऐसा ऐसा ले आते हैं, इसको ऑफ कर देते हैं, बाकी जो है इसको तीनों को ही डिलीट कर देते हैं, रिमूव रिमूव, ये भी रिमूव, ठीक है। अभी इसको अगर हम बजाएंगे, देखिए हम वेलोसिटी यूज़ किया है और रंग जो दिया है ये एक साथ नहीं पड़ेगा, तो इसीलिए ये थोड़ा अलग-अलग दिखा रहा है। और गाना में कॉर्ड का हिसाब से आप हार्प यूज़ कर सकते हो, बहुत अच्छा लगेगा। और कुछ कुछ ब्रेक पॉइंट में हार्प यूज़ कर सकते हो। तो इसके ऊपर हम बोलेंगे, हम डिटेल में जाएंगे, आ, क्योंकि कौन कौन सा इंस्ट्रूमेंट कैसे यूज़ करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, कैसे देखना चाहिए जहाँ ठीक है नहीं गलत हुआ है और ये अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, तो इसके ऊपर थोड़ा सा जानकारी हम लोग करेंगे, मीडी के ऊपर करेंगे, तो आप लोगों को शायद बहुत बहुत अच्छा लगेगा और सुविधा भी मिलेगा वो ट्यूटोरियल देख के। तो थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. फिर नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम लोग आएंगे जल्दी, और तब तक के लिए आप थोड़ा इसको देखिए और ढेर सारा कमेंट भी कीजिए। जो हमारे चैनल में नया है, ये तो हमारा कॉमन सब्जेक्ट हो गया है, मतलब सभी को बोल रहा है <laughs> सब्सक्राइब करो और नहीं तो bell icon को दबाओ, सब्सक्राइब bell icon एक साथ कर लो। और रिलीज़ भी अभी हम करते हैं चैनल से, मतलब हमारा चैनल से रिलीज़ भी होता है। रिसेंटली एक रिलीज़ हुआ है, तो कोई नया गाना कोई रिलीज़ करना चाहते हो तो उसका हिसाब से आ, हमारा चैनल से जाएगा, मगर गाना अप्रूव होना पड़ेगा, मतलब गाना अच्छा होना चाहिए, कंपोजिशन भी अच्छा होना चाहिए। थैंक यू दोस्तों, फिर आते हैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, और फिर एक बार हैप्पी होली, आप लोग अच्छा से होली मनाइए। Thank you.